अगर उनको अपने देश में ही सारी बुराईयां दिखते ही हैं और दूसरे देशों में उन्हें लगता है कि सब बहुत अच्छा चल रहा है और विदेश में जाकर जिस तरीके से भारत की बुराई करने की एक आदत राहुल जी की बन गई है ये कहीं न कहीं गलत राजनिती की परंपरा की शुर्वात नहीं आपसी मदवेद जरूर हो सकते हैं और सत्ता पक्ष विपक्ष में हमेशा से रहे हैं पर विदेशी मंच पर जाकर अपने राजनितिक मदवेदों को अपने विक्तिकत राजनितिक लाप के लिए इस तरीके से इस्तमाल करकर अपने ही देश की बुराई करना ये कहीं से उचित नहीं है इस तरीके से विदेश में जाकर आपको कोई भी इतराज है आप भारत में रहिए आप तो एलोपी भी हैं अप सरकार के समक्ष अपने सुझाब भी रख सकते हैं अपनी चिंताई भी रख सकते हैं पर इस तरीके से दूसे देश में जाकर भारत की बुराई करना कहीं सोचत नहीं है है यह सारी बाते जनता के जनता के डोमेन में हैं पब्लिक प्लैटफॉर्म में हैं उसके बाद भी अगर जनता ने तीसरी बार लगातार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रत में एंडिये सरकार को चुना है तो कहीं न कहीं ये बात तो सपश्ट है न कि साम पित्रोदा जी जितने भी गुणों का उलेक कर रहे हैं राहुल गांधी जी को लेकर कम से कम भारत की जनता तो उसे स्विकार नहीं करती होत तो तीसरी बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को देश का प्रधान मंत्री नहीं बनाती लगातार जो की भारत के इतिहास में एक बड़ी उपलब्दी है लगातार मात्र दूसरी बार ऐसा हुआ है जब देश की जनता ने तीसरी बार एक ही प्रधान मंत्री को और अ करदबंदन को चुनने का काम किया है तो ऐसे में जो सैंप पित्रोधा खेह रहे हैं कम से कम देश की जंता तो उसे नहीं माले हैं अगर इस तरीके से अगर हत्या दिन दहाड़े अगर कोई करता है और अगर अपराधियों का मनुबल इतना जादा बड़ा है तो ऐसे में जरूरी है कानून को और सक्ताई से लागू किये जाने की जब तक अपराधी के मन में भै नहीं आएगा तब तक इस तरीके की घटना घटती रहेगी मैं पुना आगरा करूँगा स्थानिय प्रसाशन से कि जल्द से जल्द जो भी दोशी हैं उस पे कड़ी कारवाई करें और कानून के डर को कम से कम अपराधियों के मन में स्थापित करने का थाओं हुआ है